Hi everyone, I am Dr.Monika Chaudhry. We'll be talking about what is pyorrhea, जिसको हम लोकल लैंग्वेज में पायरिया बोलते हैं। वो बेसिकली है क्या चीज़? बेसिकली क्या रहता है कि जब हमारी प्रॉपर माउथ की ब्रशिंग नहीं हो पाती है तो जो हमारे मसूड़े हैं, जो हमारे मसूड़े रहते हैं, यहाँ पे क्या रहता है, बैक्टीरियल अकोमुलेशन होती रहती है। अगर आपकी प्रॉपर ब्रशिंग नहीं हो रही है तो जो ये बैक्टीरियल आपकी अकोमुलेशन है ये धीरे धीरे आपकी यहाँ पे गम्स के अंदर इन्वेड होना शुरू हो जाएगी। और जब ये आपका धीरे धीरे आपको इन्वेड होना शुरू हो जाती है तो हमारे गम्स के नीचे हमारा बोन रहता है, पेरियोडोंटल लिगामेंट रहता है। पेरियोडोंटल लिगामेंट क्या रहता है कि आपके गम्स का जो साथ में सपोर्ट, सपोर्टिंग सिस्टम रहता है जो सॉकेट के अराउंड रन करता है। तो जब ये आपका गम्स को इन्वेड करते हुए माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बोन तक पहुंच जाते हैं तो इसको हम पेरियोडोंटाइटिस कहते हैं। पुराने ज़माने में इसी पेरियोडोंटाइटिस को पायरिया कहा जाता था। तो जो ये पायरिया है इसमें पेशेंट के मुंह में पस पड़ जाती है, उसको ब्लीडिंग गम्स हो जाते हैं, उसके गम्स, अ, स्वेल हो जाते हैं, सोजिश आ जाती है और, अ, उनका कलर चेंज हो जाता है, रेडिश, उम, कलर के हो जाते हैं, ब्राइट रेड। एंड, अ, इतना पेन रहता है कि पेशेंट कई बार खाना भी नहीं खा पाता है। तो और इन सब चीज़ों के कारण पेशेंट के जो दांत होते हैं वो समय से पहले हिलना शुरू हो जाते हैं। आपके मुंह में करेड़ा, जिसको हम कैलकुलस बोलते हैं, वो जमना शुरू हो जाता है। तो ये सब चीज़ें, और पेशेंट के मुंह से बहुत ही गंदी सी स्मेल आना शुरू हो जाती है। तो इन सब चीज़ों को जब ये इकट्ठी होना शुरू हो जाती हैं तो इनको हम पायरिया कहते हैं। बेसिकली वही जो मैंने अभी बताया, पेरियोडोंटाइटिस। तो इन चीज़ों से सब आप अच्छे से बच सकते हैं, प्रोवाइडेड आप एक कॉमन सा रूटीन बना लें, और वो है एक सिंपल टूथब्रश, राइट। तो आप सुबह शाम अच्छे से गुड प्रॉपर ब्रशिंग टेक्निक से अगर आप अपना ब्रशिंग कर रहे हैं तो आप पेरियोडोंटाइटिस से बच सकते हैं। इस अगर लेकिन फिर भी अगर आपको पायरिया की तकलीफ़ हो रही है तो आपको स्टार्टिंग में इसका फर्स्ट साइन आ जाता है, that is कभी आप ब्रश कर रहे हो तो आपको ब्लीडिंग कभी भी दिखे तो डोंट इग्नोर इट। वो फर्स्ट साइन रहता है हमारा जो पेशेंट को दिखता है। कभी भी ब्रश करते हुए आपको रेडिश ब्राउनिश, अ, जब भी आप उसको स्पिट आउट करते हैं वो दिखे अपने टूथपेस्ट में, तो do visit your dentist, because ये अर्लीयर स्टेज है which is known as gingivitis. और अगर इसी स्टेज में आप ट्रीटमेंट ले लेते हैं तो आप कभी भी पायरिया वाली स्टेज तक नहीं पहुंचेंगे। So visit your dentist early, ताकि आप dentist को लॉन्ग टर्म के लिए अवॉइड कर सकें। Stay healthy, keep smiling.